तो आप सभी को आज जिस कंपनी में हम नोकरी बताने वाले हैं वो एक बहुत ही बढ़या मल्टीनेशनल कंपनी है जो कि कई सारी कंट्रीज में ऑपरेट करती है और कई सारे सेक्टर्स में ऑपरेट करती है तो यह काफी अच्छी कंपनी है इसके वारे में बात करते हैं जो क सारे लोगों की जॉब जा चुकी है अगर वो लोग अप्लाई करना चाहरा है तो आप जाके यहां पर साइट पर जरूर अप्लाई कर सकते हैं पर कंपनी देख सकते हैं बहुत ही ट्रस्टेट कंपनीज है और अभी चल यह कोई भी बिजनेज बंद नहीं हुए है तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आपको बताते हैं सबसे पहले गोल पर हम सच मार लेंगे कंपनी का नाम है अतुल लिम्टेड करके कंपनी के नाम है देख सकते हैं पहले फर्स्ट नंबर पे यह उसका लिंक आ चुका है इसको बोपिन कर लेंगे तो सबसे पहले बैक में आपको दिखा देते हैं कुछ इसके वारे में दिखा देते हैं जो कि अतुल लिम्टेड है यह देख सकते हैं आम 1946 में लें पर गुजरात के वलसाड में है इसके परेंट्स है लाल भाई ग्रूप फाउंडर है कस्टू कस्टू भाई लाल भाई तो यह 1947 से चल लगी आप देख सकते हैं इसकी बहुत सारी सबस्क्राइब कंपनीज भी हैं तो इसमें आप चलते हैं आपको देखते हैं चलके कंपनी के इसके बारे में थोड़ा जानते हैं क्या है कंपनी कि के बीजनेस्य से ऐप करती है तो इसके बारे में सबसे पहले देखते हैं अब डेलगते हैं तो क्या बोलते है तो अ कि एंप्रूब्मेंटक्रिवन लिएडटकेड़ के इमिकल कंपनी है जोCS लूर थॉजन कंपनीफ के बीच में 30 industries across the world बहुत सारे country में 30 industries की हैं जो की company की subsidies हैं मलब बहुत सारी companies कुछ ने या तो take over किया है खरीदा है या उनमें invest कर रखा है या वहाँ partnership में है या इनकी खुद की कमपनिया है जो कि USA में 1994 में इन्हों में इस्टार्ट किया है UK में 1996 में चाइना में 2004 में ब्राजील में 2012 में और UAE में 2015 में और इंडिया में तो इनके कही सारे plants हैं ही तो यह आप जाके company के बारे में आप पढ़ सकते हैं जाके इनकी company के बारे में कैसी company है तो अभी इनके businesses के बारे में देख लेते हैं बिजनेस क्या कहां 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 कौन से बिजनेस में operate करते हैं लोग तो देख सकते हैं आपर कई सारे products देख रहे हैं कुछ idea मिल गया हुग आपको तो सबसे पहले aromatics में जो कि इनका एक business है वर्ल्ड ग्लाज बिजने है बनाते है बल्क-chemical intermediate जो टायर संडस्टी के लिए जो product चाहिए होता है वह उस बिजनेस में भी है agriculture righteousness में भी आप देख सकते हैं crop protection बलक में जो की agriculture में gonna get a 후 Lup protection के लिए chemical बनाते हैं उनमें भी है यह देख सकते है crop protection में भी लोग है solution उन feu나ते है liquids यह जो प्रवाइड करते है raw material यह ofkit игр Poros to be reliable supply quality tissues culture तो इस product में भी यह है pharmaceutical को फार्मासो7 कल में भी पर यह लोग हैं देख सकते हैं आप फार्मस्योटिकल में दवाएं वाएं जो भी बनाते हैं मेडिसिंस और यह सारी चीजहों के लिए उनके लिए है तो फिर उन फार्मस्योटिकल बनाने वाली कंपनियों के लिए जो प्रोड़क्ट अंका रहो मेट्रियल लाता है उसके ल रहा होता तो दूसरा बिजनेस ऐसा नहीं होता है कि एक साथ सारे बिजनेस खराब हो चुके होती हैं तो इस टाइप की कमपनियां क्या होती है बैलेंस करके चलती है अगर एक बिजनेस में कहीं लॉस हो रहा तो दूसरे बिजनेस रिकवर करके सारे लोग की जॉब या चीज कुछ इस्ट्रें का इंटर्फेसिस का है इन्होंने कुछ फिलास्पिक पी अपर्चुन्टी इस टाइप की कुछ चीजें दिखाई हुई है अपनी कंपनी के बारे में अगर आप कोश्चन या इनके बारे में और चीजें पढ़ना चाह रहे हैं आप क्या रिकोगनेशी सनन सब्सक्राइब करने से पहले इनको पढ़िए तो चलिए देखते हैं आप पोर्चुन्टी इस कहां कहां पर ओपिन है तो उनको हम देखते हैं चलके तो अतुल लेंटर में देख सकते हैं कुछ इस्टने का पे जाया अगर आपको किसी लोकेशन बेस पर पता है इस कंपनी फने डिन लोकेशन पर सच वानना तो आप यहां पर ढिलिया कीवर्ड शो भी डाल के सकते अगर अप सारा कुछ चाहते हैं तो और आप सब्सक्राइब में सीच पे मैनुफेक्श्रिंग प्रोडक्सिं के लिए है ai दूसरा senior executive यह फिर senior executive है mechanical maintenance के लिए आप इन में देख सकते हैं जो location दिखा रखा एंग लेसर यह गुजरात में भरुच डिस्टिक्स में पड़ता है वहां के unit के लिए है दूसरा भी यह लगभग जो अतुल है यह वल साट district के लिए यहां पर जो अतुल में जो इसकी company वहां वालसाड district के लिए मेंटिनेंस के लिए ओपन है, तीसरा जो ब्यूजनेश unit है, पॉलीमर के लिए है, यह बलक remedies के लिए है, और तीसरी जो senior executive packaging के लिए है, पॉलीमर division के लिए है, चौती जो rubber testing lab के लिए है, वो बुठ रेविंडिज ये अतुल के लिए मेंस ये जो दिप्लोमा में मेकेनिकल चाहिए बाकि यह सब आप उपर पढ़ सकते हैं उनको रोल परपस क्या क्या चाहिए उनको में इस टाइप को चाहिए डिप्लोमा होना चाहिए तो इस तरह से आप यहां पर जाके देख सकते हैं इनकी पर पॉटन है यहां पर जाके आप फॉर्म आएगा वो फॉर्म फील अप करके अपकर है अब डिप्लमेंट के लिए एक बंदा चाहिए होगा तो इस टाइप की यह सारी की सारी जौब हैं लिए लाश्ट वंद्रा दिन पहले यह आई हैं और इन लोग आपको बता देतें मल निकलिया तो कल फिल अफ हो जाता क्योंकि इनकी बहुत सारे जो लीगल प्रोसीजर होते हैं वो फॉलो किया जाते हैं तो चलते हैं हम सब से पहले सेनियर अग्जिक्रिट्व पूस्ट जो है मनुफेक्ट्रिंग में देखते हैं क्या है इनका रूल और रूल परपस इनों द प्रूरी होता है जो कि उनके क्वालिटी प्रोडक्शन में और मेंटिनेंस में बहुत फुल हल्पूल होता है ट्रेनिंग अप कॉंट्रेक्ट एंप्लॉई कंपनी ऑपरेटर रियल टाइम डेटा इंट्री इंट्री इंप्रूब्मेंट इसको यह सारी चीज़ें यह चली एजुकेशन क्वालिफिकेशन इन्हों क्या मांगा है वो देखते हैं डिप्लोमा या मांगा है या फिर एमस्सी अदरवाइद आप बीटेक या बीटेक कर सकी हुए होना चाहिए केमिकल से वो भी चलेगा तो यह थी येर से लेके एट येर के बीच का इन्होंने वर ग्हार ने रहे हैं तो क्या करना है कि मैकसिम आपको प्रॉड़क्शन जो भी टार्गेट दिए झाते हैं उसके इस आपको प्रोड़क्शन ऐशर्na Prime. चीज है आज के टाइम पर सारी कंपनी के लिए बन गई है और इसके वारे बहुत जादा इसके वारे मैं किसी दिन डिसकस करूंगा आपको एक नए टॉपिक पर वीडियो बना के दूंगा फाइफ एस पर तो यह बहुत जादा जरूरी हो गया तो अगर नहीं जानते हैं तो किसी डिबी डिपार्टमेंट के लिए हो सकता है वो बात में बताते हैं अभी यहां पर लंबा हो जाएगा वीडियो अचीव राइट फर्ष्ट टाइम क्वालिटी एस पर इस स्पेसिकेशन जो भी क्वालिटी के परामिटर है उनके बेस पर प्रोड़क्ट को आपको प् है उनको छूबि में ने बनाई यह उनको फौलो करना है वो अपली केवल उनके भी इस पर ही काम करना है इनसे और उसे उप आरेम एंड यूटिलिटी इसे अर्पर बजट नॉम्स तो जो भी यूटिलिटिज है उनको नॉम्स के इसाफ सी यूज़ करना है या जयसा कि यह करते हैं तो कंड़क्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम पॉस्ट प्रोडक्टिविटी और यह सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो गया आज के टाइम से सारी कंपनियां चाहते हैं कि आप से अप्रोड़िक्टी के बारे में हाँ अपनी टीम को डेल टाइम टॉ-टाइम ट्रेनिंग द अपनी डॉ-टर पहुंच जाएक हैं तो पहले ही हमें अच्छे पहले टाइम पर रिकवर कर लिया जाएगा अगर हम फिवर आ जाता ज्यादा बीमार पड़ जाते हैं तो वह ज्यादा क्रेट कल हो जाएगा रिकवर करने में पार्टिसिपेटिव टाइप कवंदा होना च चाहिए behavior behavioral competence इन्होंने मांगा analytical analytical होना चाहिए functional होना चाहिए तो यह कुछ है आप देख सकते हैं functional competence competence मांगा इन्होंने unit operation प्रोसेस होना चाहिए troubleshooting debottal linking होना चाहिए exposed to QMS EHS IPS ISO यह सारी चीज़ों के बारे हैं अगर नहीं जानते हैं तो मैं इनके बारे सेप्रेट वीडियो वन बाई-वन बनाऊंगा hand on sulfuric process होना चाहिए technical skill में sulfuric on DMS exposed होना चाहिए pilot plant technology transfer exposure होना चाहिए तो यह सारी चीज़ें जो हैं अगर आपके पास हैं तो आप इस job के अपलाई कर सकते हैं तो इसके लिए ओप्सन आपको आ रहा होगा देख सकते हैं जोब application जो apply पर जॉब का आपको यहां पर जाना है कुछ नहीं करना है जोब अप्लाई पर जॉब के लिए जाना है और यहां पर जाके आप क्लिक करेंगे तो आपको जो भी next page open होके आएगा वहाँ पे पूरा form आएगा तो आपके सारी details fill up करना होगा नॉर्मली जो भी यह name है, phone number है, email ID है last company कहां जो आप कर रहे हैं इस type का कुछ form आते हैं company इसके थोड़े बहुत vary कर सकते हैं company to company तो वहाँ पर जब जैसे डाल देंगे आप उसके बाद आपका latest CV updated CV इसमें आप attach करना होगा रोग आपको send करना होगा अच्छा इसमें एक बहुत अच्छी चीज आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप किसी भी company में जो ही apply कर रहे होते हैं तो आप एक ही CV हर जग अपलाई मत कर दिया करिए क्योंकि उनके जो job description होते हैं उनसे related ही CV को modify किया करिए time to time company to company हलका फूल का change किया करिए तो उस base पे कि उसको चाहिए क्या वो point जो उसमें दिये हुए हैं तो उससे relate करते हुए आपको देना होगा कि उनको यह चीज़ें चाहिए आपको क्या आता है उनसे मतलम नहीं है वो extra उनके लिए होता है इससे आप देंगे तो आपका solidist होने के chances ज्यादा बढ़ जाते हैं यह देख सकते हैं आप page open होके आया है तो यह sign in process उनके लिए जो पहले से login कर चुके जिए अप एकाउंट create कर चुके बड़ जैसे नहीं बना है यह रेजिस्टर नाव पर जाएगा सबसे पहले रेजिस्टर नाव में जाके आप सबसे पहले डीटेल भर सकते हैं यह देख सकते हैं पेज आ चुका रेजिस्टर नाव का यहां देख सकते हैं यूजर नेम पासवर्ड कंफन पास्मेंट फास्नेम लाट नेम इमेल एड्रेस फोन नमबर कंट्री एड्रेस इस टाइप की सारी चीज़ें डालेंगे सिटी पिन कोड एगरी करेंगे तो आपका एकाउंट क्रियेट हो जाएगा उसके बाद आप उना सीवी या डीटेल जो भी है वो फिल अप करके आप इस पे जैसे ही सेंड करेंगे कंपनी के पास पहुँच जाएगा और उसके बेस पे वो स्टलिश करेंगे आपके अपने जॉब डिस्क्रिक्शन के साथ से जो उनों जॉब डिस्क्रिक्शन डिपार्टमेंट के साथ से चाहिए होगा अगर अपका सीवी उन चीजहों में फिट वैट रहा है तो आपको को इंटर्व्य के लिए कॉल किया जाएगा तो यह था हमारा आज का ट्यूटोरियल कुछ विकेंसी जो नई मल्टीनेशनल कंपनी में आई हुई थी तो जाके आप लोग जरूर चेक करिए अगर आपको नहीं चाहिए तो आप उने फ्रेंट्स को जो नीडी परसन है जो बहुत जरूरतमन दोस्त हैं रिलेटिवस हैं जानने वाले लोग हैं उनको रिफर करिए तो अगर वीडियो आप लोग अच्छा लगा है तो लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने बाद बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले और सारे बहुत सारी जोब्स रिलेटिवस आप तक सबसे पहुद्ले पहुचे हैं